Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Taskir. Guys इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से हम लोग वीडियो ट्रैकिंग सेट कर सकते हैं। गाइस अगर हमारी वेबसाइट के ऊपर यूट्यूब वीडियो एम्बेड है यानी कि यूट्यूब वीडियो प्रेजेंट है, तो किस तरीके से हम उस वीडियो के लिए ट्रैकिंग सेट कर सकते हैं। अब ट्रैकिंग का मतलब ये हुआ कि अगर उस वीडियो को कुछ लोग प्ले करते हैं, कुछ पॉज करते हैं, कुछ बफरिंग अगर उसमें होती है, कुछ लोगों ने अगर उसको पच्चीस परसेंट तक देखा, पचास परसेंट तक देखा, तो इन सारी चीज़ों को हम ट्रैक कर सकें एज इवेंट्स और वो हमें शो हो गूगल एनालिटिक्स में। और किस तरीके से हम लोग इस ट्रैकिंग को सेट करेंगे यूजिंग जीटीएम, उसको हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में देखने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। और गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर हमारी एक वेबसाइट ओपन है थ्री सिक्सटी डिजिटल ज्ञान, और यहाँ पर एक स्पेसिफिक वेब पेज है जहां पर आप देख सकते हो कि यहां पर हम लोगों ने ऑलरेडी जो इस स्पेसिफिक वेब पेज के ऊपर जो वीडियो है वो मेरे सामने है। तो मैं चाहता हूं कि इस स्पेसिफिक वीडियो की मैं ट्रैकिंग कर सकूं, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आ जाता हूं सिंपली जीटीएम के ऊपर। और गाइस जीटीएम पे हमें क्या करना है, सबसे पहले मैं देख लेता हूं यहाँ पर जो वीडियो रिलेटेड वेरिएबल्स हैं वो यहाँ पर एक्टिवेट हैं कि नहीं एक्टिवेट है, ठीक है। लास्ट वाले वीडियो में हम लोग देखा था कि हर स्पेसिफिक जो हमारा एक्शन होता है उससे रिलेटेड कोई ना कोई वेरिएबल जरूर होते हैं। जब हम लोग बात कर रहे थे स्क्रॉल की, तो वहां पर हम लोगों ने देखा था स्क्रॉल की जो थ्रेशोल्ड होती है और उसका जो परसेंटेज वगैरह है उससे रिलेटेड हमारे पास वेरिएबल्स थे, उनको हमने पहले एक्टिवेट किया था ताकि उन वेरिएबल्स में कोई वैल्यू आ सके, और उसके बाद जो है हम लोगों ने अपनी ट्रैकिंग सेट की थी या ट्रिगर्स हम लोगों ने बनाए थे। तो यहाँ पर गाइस हमें क्या करना है, हमें चेक करना है वेरिएबल्स में, कॉन्फ़िगर में जाके यहाँ पर आपको प्री डिफाइंड वेरिएबल्स मिल जाएंगे वीडियो से रिलेटेड। सो गाइस आप देख सकते हो video provider, video status, U R L, title, duration, current time, ठीक है, अभी कितना देखा गया वीडियो, वीडियो का परसेंटेज और वीडियो विजिबल। तो ये सारे जो है हमारे वेरिएबल्स हैं। तो सबसे पहले गाइस हमें क्या करना है, इन वेरिएबल्स को हमें एक्टिवेट कर लेना है जो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर कर रखा है। अब गाइस हमें एक ट्रिगर सेटअप करना है, वीडियो ट्रिगर सेटअप करना है। तो मैं यहाँ पर न्यू पे आ जाता हूँ और इस ट्रिगर का मैं नाम रख देता हूँ वीडियो ट्रिगर। बहुत ही सिंपल है वीडियो ट्रिगर सेटअप करना, वीडियो ट्रिगर नाम रख देता हूँ और यहाँ पर हम लोग आ जाएंगे यूट्यूब वीडियोस के लिए, ठीक है। और मैं इन सभी चीज़ों को ट्रैक करना चाहता हूँ, प्रोग्रेस में ट्रैक करना चाहता हूँ, कितने लोगों ने फिफ्टीन परसेंट देखा, कितने लोगों ने ट्वेंटी फाइव परसेंट देखा, कितने लोगों ने थर्टी परसेंट देखा, ठीक है, एंड कितने लोगों ने फिफ्टी परसेंट देखा। अगर मुझे ये ट्रैक करना है तो मैं इसको सेट कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। At JavaScript A P I support मैं इसको एक्टिवेट कर दूंगा और ऑल वीडियोस, अभी मैं चाह रहा हूँ कि ये जो ट्रैकिंग है हमारी वेबसाइट के ऊपर जितने भी वीडियोस हैं उन सभी के ऊपर हो। अगर आप ये चाहते हो कुछ स्पेसिफिक वीडियोस के ऊपर हो या कुछ स्पेसिफिक पेज है जहां पर कुछ वीडियोस हैं उसके ऊपर हो, तो ये आप सेट कर सकते हो। यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ से आप सम वीडियोस जो है वो सेलेक्ट कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। सो, मैं यहाँ पर ऑल वीडियोस ही रखता हूँ एक बार के लिए, क्योंकि हम लोगों को अभी समझना है, ठीक है। तो वीडियो ट्रिगर यहाँ पर मैंने इसका नाम रख दिया। अब गाइस हम लोग इसको सिंपली सेव कर दें। जब हम इसको सेव कर देंगे तो हम देख लेंगे यहाँ पर कि ट्रिगर प्रॉपरली काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो मैं एक बार रिफ्रेश करता हूँ यहाँ पर जो हमारा प्रीव्यू एंड डिबग मोड है इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। रिफ्रेश करने के बाद हम लोग वापस आ जाते हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर और इसको भी मैं कंट्रोल शिफ्ट are यानी कि हार्ड रिफ्रेश करूंगा और उसके बाद हमारा जो प्रीव्यू एंड डिबग वाला मोड आ जाएगा। उसमें हम लोग बेसिकली देखेंगे कि वो ट्रिगर जो है वो प्रॉपरली काम कर रहा है या नहीं कर रहा है जो हमने सेट किया है। फाइन। सो गाइज यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं ये हमारा वीडियो। अब जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, ठीक है, we will identify कि यहाँ पर जो समरी है हमें यहाँ पर क्या चीज़ें नीचे दिख रही हैं, ठीक है। ये तो समरी है बट समरी के नीचे जो हमें यहाँ पर चीज़ें दिख रही हैं, तो as soon as I am clicking on this video, ठीक है, यहाँ पर आप देखो जैसे ही मैंने इसको आ, क्लिक किया, यहाँ पर आप देख सकते हो तीन चीज़ें आपको यहाँ पर दिख रही हैं।
Hello friends, welcome to W S Cube Tech channel. आज इस वीडियो ट्यूटोरियल में अपन
एट्थ वाले को पहले आइडेंटिफाई करते हैं। देखो टैग कोई नहीं फायर होगा क्योंकि ट्रिगर जैसे हम लोगों ने स्क्रॉल डेप्थ वाले वीडियो बनाया था, पहले ट्रिगर मैंने बना लिया, अभी इसके साथ मैंने कोई टैग एसोसिएट नहीं किया है, तो इस ट्रिगर के साथ अभी कोई टैग नहीं लगा हुआ है। फाइन, बट ये ट्रिगर है तो ट्रिगर में हम देखते हैं यहाँ पर क्या क्या इंफॉर्मेशन आ रही है, ठीक है। तो वेरिएबल्स में मैं किन वेरिएबल्स के ऊपर जाऊंगा गाइस, यहाँ पर और भी वेरिएबल्स हैं बट अभी हम उनको इग्नोर करते हैं क्योंकि हमारा जो मेन कंसर्न है अभी के लिए वो हमारे जो वीडियो रिलेटेड वेरिएबल्स हैं वही हैं। तो मैं पहुंचूंगा सीधे वीडियो रिलेटेड वेरिएबल्स के ऊपर। यहाँ पर आ जाओ भाई, ये देखो वीडियो ड्यूरेशन आपको दिख रहा है इतने मिली सेकेंड्स, वीडियो परसेंटेज जीरो दिख रहा है, वीडियो प्रोवाइडर यूट्यूब दिख रहा है, और ये जो एट्थ वाला हम लोगों ने देखा था ये अभी आप देख सकते हो यहाँ पर स्टार्ट है, तो ये पहला वाला है। मैं नाइन्थ पे आता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप देखो ये जो आपकी वीडियो ड्यूरेशन है ये वन सिक्स सेवन फोर है। अब टेंथ पे मैं आता हूँ, देखो यहाँ मैंने पॉज किया था, ठीक है, प्ले करने के बाद मैंने पॉज किया था, तो यहाँ पर जो वीडियो स्टेटस है वो पॉज हमें दिख रहा है, ठीक है। करंट वीडियो टाइम जो है हमें फोर सेकंड्स दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पर जो हमारा करंट वीडियो टाइम है वो अभी फोर सेकंड्स तक हो गया है। और ये जो है गाइस सिक्सटीन सेवेंटी फोर, ये बेसिकली ये जो हमें टाइम यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, twenty seven minutes fifty four seconds, इसको इन्होंने आ, जो है यहाँ पर सेकंड्स में कन्वर्ट कर दिया। तो वीडियो ड्यूरेशन ओवरऑल वीडियो का टाइम है, मिली सेकंड्स में नहीं है, ये ओवरऑल वीडियो का टाइम है। और यहाँ पर वीडियो का करंट टाइम है जो फोर है, ठीक है। मैं थोड़ा सा और इसको प्ले करता हूँ एक बार, ठीक है। जैसे ही हम प्ले करेंगे आप देखेंगे यहाँ पर अभी आपको और भी ज़्यादा इवेंट्स जो है वो वापस आपको दिखाने लगे हैं।
अपन पढ़ेंगे सेलेनियम I D E के बारे में। सेलेनियम I D E कौन सी वैल्यू को स्टोर करा सकते हो।
तो मैं इसको थोड़ा सा आगे करता हूँ, इलेवेंथ मैंने किया है, तो आगे करने के बाद मैं इसको वापस एक बार पॉज करता हूँ और इलेवन को हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं।
सेकंड होती है स्टोर वैर्स, वैर्स मीन्स वेरिएबल।
देखो यहाँ पर वीडियो परसेंटेज हमारा इलेवन यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, इलेवन परसेंटेज हमारा वीडियो हो चुका है, ठीक है। करंट वीडियो का टाइम इतने सेकेंड्स हो चुका है, ठीक है। तो अगर आप इसको डिवाइड करोगे, ठीक है, मिनट्स में कन्वर्ट करने की कोशिश करोगे, समवेयर अराउंड आपको यही मिलेगा, ठीक है। वीडियो स्टेटस जो है वो सीकिंग है और यहाँ पर video title, video U R L और वीडियो विजिबिलिटी जो है वो येस में है। इसी तरीके से ट्वेल्व में हम आ जाएंगे तो आप देखोगे वन एटी सिक्स दिख रहा है हमें, ठीक है। वन एटी सिक्स जो बिल्कुल अभी जितना है ना, one eighty basically three minutes हो गया ना और फाइव सेकेंड्स और हैं, तो यहाँ पर वन एटी सिक्स सेकेंड्स हो गया है, ठीक है। वीडियो परसेंटेज हमें दिख रहा है, पॉज का स्टेटस है ये फाइनली जो हमने पॉज किया। तो आपको समझ में आ रहा होगा, अब और ज़्यादा क्लियरिटी हो गई होगी जो हम लोग स्टार्टिंग से डिस्कशंस करते आ रहे हैं कि आखिर वेरिएबल्स क्या है, कैसे ये डेटा को स्टोर करते हैं। तो अगर आप इस वीडियो पर डायरेक्ट आए हैं तो आपको पहले वाले वीडियोस भी देखने चाहिए इस सीरीज में, तभी आपको थोड़ी सी और क्लियरिटी होगी। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने वीडियो ड्यूरेशन जो है वो आपको बता दी, वीडियो परसेंटेज, ये सारी चीजें हमें यहाँ दिख रही है, मतलब हमारा ट्रिगर जो है वो परफेक्टली काम कर रहा है। अब हम यहाँ से जो इन्फॉर्मेशन है वो गूगल एनालिटिक्स में भेज सकते हैं, ठीक है, यानी कि इस स्पेसिफिक ट्रिगर को हम एक गूगल एनालिटिक्स का जो टैग है वो एसोसिएट करके दे सकते हैं। तो यहाँ पर ट्रिगर तो हो गया हमारा, राइट गाइस, यहाँ पर आप देख रहे हो। अब हम लोग सिंपली टैग्स के ऊपर आ जाएंगे। सिंपल प्रोसेस है हम लोगों को, अगर हमें कॉन्सेप्ट एक बार समझ में आ गया तो हमें समझ में आ जाएगा ट्रिगर, टैग्स, ये वेरिएबल्स किस तरीके से काम करते हैं। गाइज मैं न्यू कर देता हूँ इसको, और गाइज इसका मैं नाम रख देता हूँ जी ए, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ वीडियो, ठीक है, वीडियो ट्रैकिंग, ठीक है, Google Analytics video tracking and all videos, all videos के लिए है ये, तो मैं ऑल वीडियोस कर दूंगा। टैग कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे, गूगल एनालिटिक्स हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे। क्या ये पेज व्यू है? नहीं, ये वापस हमारे लिए एक इवेंट है, मैं इवेंट सेलेक्ट कर लेता हूँ। कैटेगरी में मैं वीडियो रख दूंगा। एक्शन में आप क्या चाहते हो? मैं चाहता हूँ let's say कि एक्शन में मुझे वीडियो का स्टेटस पता चले कि अभी वीडियो का स्टेटस क्या है, ठीक है। सो मैं एक्शन में जो है वीडियो का स्टेटस ले सकता हूँ, जैसे पॉज मैं ले सकता हूँ यहाँ पर वीडियो का स्टेटस, ठीक है, तो मैं यहाँ पर वीडियो स्टेटस ले लेता हूँ, ठीक है। लेवल में मैं ये चाहता हूँ कि आए कि जो वीडियो का हमारा let's say video status हो गया ना यहाँ पर, तो हम लेवल में क्या ले सकते हैं, वीडियो परसेंटेज या वीडियो एक्शन जो है हमारा, इसमें हम लोग वीडियो परसेंटेज ले लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, वीडियो परसेंटेज हम लोग ले लेते हैं, और यहाँ पर लेवल में हम लोग वीडियो टाइटल ले लेंगे, फाइन, वीडियो टाइटल, ओके, जिससे हमें पता चलेगा ये वीडियो कौन सा है, तो वीडियो टाइटल हम लोगों ने ले लिया, फाइन। अब यहाँ पर गूगल एनालिटिक्स सेलेक्ट कर लेंगे, ट्रिगर जो हम लोगों ने अभी वीडियो वाला क्रिएट किया वीडियो ट्रिगर, इसको देख लेंगे हम लोग। That's it, हमारा जो ये टैग ट्रिगर है, ये सारी चीजें हमारी कॉन्फ़िगर हो गई। गाइस हमें वापस इसको रिफ्रेश करना है। अगर आप वापस इसको चेक करना चाहते हैं कि जो वापस हमारे इंटरेक्शंस हैं उनके ऊपर टैग्स फायर हो रहे हैं या नहीं, फाइन, तो मैं इसको एक बार के लिए रिफ्रेश कर देता हूँ, क्योंकि मैंने अब उसके साथ टैग एसोसिएट कर दिया है, तो हम लोग इसको वापस एक बार के लिए रिफ्रेश कर देंगे। एंड रिफ्रेश करने के बाद वापस हम इसको क्लिक करके ये बात भी कंफर्म कर लेते हैं कि यहाँ पर टैग फायर हो रहे हैं नहीं, ठीक है। तो मैं वापस इसको क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पर आप देखोगे कि जब हम लोगों ने इसको वापस प्ले किया, अब यहाँ पर देखो आप जी ए वीडियो ट्रैकिंग, ये वाला जो है ये फायर हो रहा है, ठीक है, ये वाला जो हमारा टैग है ये फायर हो रहा है, फाइन।
Hello friends, welcome to W S Q Selenium I D
हो ये कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ भी भेज रहा होगा। ये देखो भाई यहाँ पर हमें अभी इवेंट एक्शन जो है वो अनडिफाइंड शो कर रहा है, तो मैं एक बार वापस आता हूँ यहाँ पर, ठीक है, गूगल एनालिटिक्स के ऊपर वापस जाते हैं हम लोग, ओके फाइन। तो यहाँ पर हमारे पास वीडियो परसेंटेज परसेंट है एक्शन में, फाइन, वीडियो परसेंट है। मैं थोड़ा सा और इसको प्ले करता हूँ, यहाँ पर अभी हम लोगों ने बहुत ही कम प्ले किया है, मे बी ये रीज़न हो, हम थोड़ा सा ज़्यादा जब इसको आप प्ले कर लेंगे, फाइन, उसके बाद मैं इसको वापस Pause करता हूँ, तब हमें यहाँ पर मे बी जो हमारा एक्शन है, ये देखो इवेंट एक्शन में हमें सिक्सटीन यहाँ शो करा।
test case को यहाँ इससे परचेज। अब आपको ये लॉगिन लॉगआउट का H T M L.
अब देखो ये परसेंटेज हमें दिख रहा है, अनडिफाइंड इसलिए हमें दिख रहा है क्योंकि वहाँ पर हमने बहुत ही कम किया था, ठीक है। अब यहाँ पर देखो आपको परसेंटेज का सिंबल नहीं दिख रहा है, तो इसके लिए भी आप क्या कर सकते हो, यहाँ परसेंटेज का हम लोग सिंबल इस तरीके से लगा सकते हैं। फाइन, परसेंटेज का सिंबल लगाने के बाद गाइज हम लोग इसको सेव कर देते हैं और मैं वापस आ जाता हूँ यहाँ पर, ठीक है। वापस आने के बाद हम लोग वापस इसको प्ले करते हैं।
क्या
मैं कुछ इसको और ज़्यादा इससे इंटरेक्शन कर रहा हूँ, ठीक है।
क्लब
तो गाइज यहाँ पर हम लोग आ जाएंगे वापस और मैं अगर इसको एक बार फिर से वापस रिफ्रेश करूँगा तो अभी अगर आप देखोगे तो ये जो नंबर्स आपको दिखे हुए हैं परसेंटेज के आगे, उसके सामने परसेंटेज का सिंबल भी आ जाएगा क्योंकि हम लोगों ने उसको ऐड कर दिया। अदरवाइज वो नॉर्मली जो मैथमेटिकल डेटा है, इन जो मैथमेटिकल नंबर्स हैं, ठीक है, नंबर्स हैं बेसिकली, वही वो शो करता है, वो परसेंटेज का सिंबल ऑटोमेटिकली वहाँ पर नहीं दिखता है, ठीक है। तो इस तरीके से गाइज हम लोग इन सारी चीज़ों को सेट कर सकते हैं। अभी यहाँ पर नहीं दिख रहा है बट मैंने इसको सेट कर दिया है। सो गाइज आप इस तरीके से भी इसको सेट कर सकते हैं अगर आपको परसेंटेज जो है वो देखना है। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.